हेलो गाइस, मैं रवि बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का education of everything YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं square, square और square root फाइंड करना। तो आज के इस वीडियो में हम square और square root फाइंड करना सीखने वाले हैं। आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप square और square root आसानी से निकाल पाएंगे, वो भी कुछ ही सेकंड्स में। तो चलिए एक बार फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, उसके बाद हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इस सबसे पहले हम सीखेंगे जो आज की इस वीडियो में, वो सीखेंगे हम टू डिजिट के लिए square, square फाइंड करना। सबसे पहले हम square फाइंड करना सीख रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम square फाइंड करना सीख रहे हैं, वो भी टू डिजिट का। अगर आप बोलोगे तो मैं अगली वीडियो में थ्री डिजिट फोर डिजिट का भी आपको square फाइंड करना सिखा दूंगा, बट पहले टू डिजिट का square फाइंड करना आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो देखिए दोस्तों, टू डिजिट का square फाइंड करने के लिए आपको, आपको एक से दस तक के square याद होने चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ पे पहले लिख देता हूँ कि एक का square एक होता है, दो का चार, तीन का नौ, चार का सोलह, फाइव का ट्वेंटी फाइव यानी कि पाँच का पच्चीस, छः का छत्तीस, सात का उनचास, आठ का चौंसठ, नौ का इक्यासी और दस का सौ। तो ये पहले आपको ये चीज़ याद होनी चाहिए। अब एक को देखिए, एक चीज़ हमेशा याद रखेंगे, जब भी आप short trick से square निकालेंगे तो जहाँ पे भी एक है वहाँ पे आप उसको जीरो वन लिखेंगे, जहाँ पे फोर है वहाँ पे आप जीरो फोर, नाइन को जीरो नाइन, बाकी जो टू डिजिट की है उनको आप एज it is लिखेंगे। ठीक है, ये चीज़ें आगे काम आने वाली है, तो आप एक बार इनको याद कर लीजिए, उसके बाद फिर आपको आगे दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए, वैसे आपके याद होंगे भी इतने तक तो। तो देखिए, नॉर्मल जो ट्रिक होती है हमारी square फाइंड करने की, वो होती है कि जैसे कि चार का square फाइंड करना है हमको, जैसे कि हमने पीछे भी चार का निकाला है, तो चार में हम चार की गुणा कर देंगे, चार के में हम चार की गुणा कर देंगे, ठीक है, इस चार की इस चार में गुणा कर देंगे और चार चौक सोलह, ठीक है। तो नॉर्मल हमारा मेथड ये होता है।
बट अब हमको चाहिए कुछ ही सेकंड्स में जवाब, तो कुछ ही सेकंड्स में अगर हमको जवाब चाहिए तो भाई ऐसे हम गुणा कब तक करेंगे, तो हमको चाहिए भाई short trick. तो देखिए short trick में मैं आपको बता दूं कि कुछ कुछ आपका फॉर्मूला जो है कुछ ये लगेगा। आप इस चीज़ को नोट करना कि कुछ फॉर्मूला आपका ए प्लस बी के होल square का आपका फॉर्मूला लगेगा। जैसे कि इसका फॉर्मूला होता, होता है आपका square plus B square plus two A B, ठीक है। ये फॉर्मूला आपका नोट, अ, यहाँ पे यूज़ होने वाला है, ठीक है, आप इसको नोट कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, चलिए अब, अब आपको सिखाते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेता हूँ, जैसे कि यहाँ पे हम सबसे पहले निकालते हैं 78 का square. तो देखिए पहले हम ए का square करेंगे यानी कि सात का square करेंगे, तो सात का square कितना आपका होता है आपका 49, आठ का होता है 64, ठीक है। और अब हम इंटू टू ए बी कर देंगे, तो यानी कि इस आप इसको मान लीजिए ये टू, तो ठीक है, तो अब हम इन तीनों की मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। सात आठ छप्पन दूनी एक सौ बारह, ठीक है। अब 112 जो है, जो आपको लिखना है 112, वो आपको कैसे लिखना है, तो जो 112 आप लिखोगे वो आप यहाँ पे एक डिजिट को इसको छोड़ करके तब आप 112 लिखोगे, ठीक है। इसको इस प्लेस को यहाँ पे छोड़ देना है, आगे लिखना है। अब यहाँ पे आप जोड़ दोगे इसको, क्या करोगे अब जोड़ दोगे, चार छः और दो आठ, नौ और एक दस की जीरो आता है एक, पाँच और एक छः, वो सॉरी चार और एक पाँच और एक छः, यानी कि छः हज़ार चौरासी आपका अठहत्तर का square होता है, ठीक है। अठहत्तर का square क्या होता है, छः हज़ार चौरासी, ठीक है। अब आगे किसी और नंबर का हम देख लेते हैं जिससे कि आपका कंफ्यूजन कंप्लीट दूर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पे एक दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर मैं करूँ आपका 18 का square, देखिए 18 का square करते हैं तो देखिए जैसे कि 1 है तो 1 का square हम यहाँ पे 1 ना लिखकर हम 0 1 लिखेंगे। तो 0 1 लिख लें, यहाँ पे 8 का square होता है चौंसठ, तीनों की मल्टीप्लाई कर देंगे, आठ एकम आठ दूनी सोलह। अब 16 यहाँ पे एक डिजिट छोड़ के यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। चार चार छः और छः बारह का दो का आता है आता है एक, और एक और एक दो और एक तीन, ठीक है। जीरो आपकी लिखो ना लिखो कोई इससे फर्क नहीं पड़ता। तो 18 का जो आपका square हो गया वो हो गया 324, ठीक है। तो ये बात आपकी क्लियर हो गई होगी कि आपको यहाँ पे जीरो क्यों लगानी है, तो इस बात से आप परिचित हो गए होंगे, ठीक है। अब चलिए किसी और नंबर का ले लेते हैं यहाँ पे square, ठीक है। चलिए किसी और नंबर का ले लेते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे ले लेता हूँ आपका 96 का। चलिए नाइन्टी सिक्स का देख लेते हैं एक बार, तो ये थोड़ा बड़ा नंबर भी होगा। तो नौ नम इक्यासी, छः छः छत्तीस, ठीक है, नौ छः नौ दूनी अठारह, नौ तीस सताईस, नौ छः छत्तीस, नौ पंजे पैंतालीस, नौ छः की चौवन और चौवन दूनी एक सौ आठ, ठीक है, एक सौ आठ जोड़ लेंगे अब इनको, तो छः आठ तीन ग्यारह, एक एक दो हासिल का जुड़ जाएगा यहाँ पे, और आठ एक नौ, तो बानवे सोलह, ठीक है, नौ हज़ार दो सौ सोलह आपका नाइन्टी सिक्स का square होता है, ठीक है। तो बड़ी सिंपल सी ट्रिक है, आपको आराम से आप इसमें लगा सकते हो और किसी भी टू डिजिट का, किसी भी टू डिजिट का आप square फाइंड कर सकते हो, ठीक है, किसी भी टू डिजिट का आप square फाइंड कर सकते हो इस ट्रिक की मदद से। अब देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि टेन का square, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि टेन का square क्या होता है, जैसे कि टेन का square मैंने बोला था, टेन का square मैंने वहाँ पे पीछे लिखवाया था आपको हंड्रेड होता है। तो अगर आपको देखिए यहाँ पे ये आप इसको कहीं तक भी अप्लाई कर सकते हो इस ट्रिक को। जैसे कि आपसे पूछ लिया भाई अब हंड्रेड का square क्या होता है, तो इस ट्रिक को आप कहीं तक भी यूज़ कर सकते हो, हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, मतलब हज़ार, ये सिर्फ और सिर्फ जिसके पीछे जीरो होगी, ठीक है। जैसे कि एक है सौ, एक हज़ार, एक लाख, ये इन पर जो है अप्लाई होगी। बीस हज़ार, तीस हज़ार वो मेरी गलती से मुंह से निकल गया था, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप ये एज it is लिखकर यहाँ पे आप इसके जितनी भी जीरो है वहाँ पे आप इसकी डबल जीरो कर दीजिए। जैसे कि यहाँ पे दो है तो यहाँ पे आप चार जीरो लगा दोगे, ठीक है, यहाँ पे आप चार जीरो लगा दोगे। तो इसका एक सिंपल सा जो ट्रिक है इसकी वो ये हो गई है। तो इस चीज़ को आप हमेशा याद रखोगे। अब जैसे कि मैंने गलती से जो चीज़ बोली थी, अब उस चीज़ को भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपको मान के चलो साठ का square फाइंड करना है, ठीक है, साठ का square फाइंड करना है, तो अब इसमें भी भाई जीरो है क्या, इसमें भी ये ट्रिक लग सकती है। अब इस चीज़ को आइडेंटिफाई कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमने डायरेक्ट क्या किया था कि इस एक को यहाँ पे डायरेक्ट लिखा और उसके पीछे जीरो बढ़ा दी, बट यहाँ पे आप छः को ऐसे लिखकर और डायरेक्ट यहाँ पे दो जीरो नहीं लगा सकते, ये दोस्तों आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, पहले यहाँ पे आप छः का square कर लोगे, तो छः का square कितना होता है, छत्तीस होता है, आपको पता होगा, छः छः छत्तीस, ठीक है। तो और यहाँ पे एक जीरो है तो दो जीरो लगा देंगे, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ये साठ का आपका square हो जाएगा। इसी प्रकार से आप जैसे कि पचास का square कर लो, यहाँ पे सत्तर का कर लो, किसी का भी आप यहाँ पे square कर सकते हो और आपकी चीज़ें जो है आसानी से हो जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पे चलिए सत्तर का कर लेते हैं, ठीक है, सत्तर का square कर लेते हैं यहाँ पे। तो सत्तर का square क्या, क्या हो जाएगा, सात सत्ती उनचास और दो जीरो लगा दी। ऐसे ही अगर पचास का कर लूँ यहाँ पे तो 25 और दो जीरो लगा दो, ठीक है। तो ये आपकी ट्रिक इस प्रकार से 50, 60, 70 इन पर काम करेगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको टू डिजिट का square फाइंड करने में कहीं पर भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम कि square root को हम कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। अब किसके बारे में बात करते हैं, अब बात करते हैं हम square root को हम कैसे फाइंड करेंगे। तो अगर आपको ये ट्रिक एक बार पसंद आ गई है, अगर आपको समझ में आ गई है तो एक बार आप वीडियो को लाइक कर देंगे, भाई दिल से लाइक कर देंगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम square root की, ठीक है, square root की। तो देखिए square root फाइंड करना और भी ज़्यादा आसान है, बट उसके लिए कुछ टर्म्स है जिसको आपको याद रखना होगा। इसमें तो आपने कुछ भी याद नहीं रखना, दस तक square नॉर्मली सबको याद होता है, दस तक पहाड़े तो याद होंगे ही ना, तो दस तक तो सबको याद होता ही है। तो इसमें बट कुछ टर्म्स है, जैसे कि चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। ओके, तो सबसे पहले तो आपको एक से लेकर तीस तक आपको यहाँ पे स्क्वायर्स जो है याद करने होंगे। तो या तो आप इनको एक साइड लिख सकते हो, एक साइड पे कॉपी के कॉपी पे आराम से लिख सकते हो, या फिर आप इनको गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। वैसे मैंने आपको ट्रिक बताई है तो इसकी हेल्प से एक बार आप इन सभी को थर्टी तक लिख लो, ठीक है। तो लिख लो तो ज़्यादा बेटर है। तो चलिए अब एक एग्जाम्पल की मदद से मैं आपको पूरी चीज़ बताता हूँ कि किस प्रकार से आप जो है square root को फाइंड करोगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो मैं square root लेता हूँ वो ले लेते हैं हम, चलिए ये ले लेते हैं, ठीक है। तो ये ले लेते हैं सबसे पहले तो हम यहाँ पे square root, ठीक है। तो इसको तो तेईस जीरो चार ये हमने ले लिया। तो अब हम इसको क्या करने वाले हैं, देखिए चार किस किस के square में आता है। तो देखिए दो का square होता है चार और आठ अठी चौंसठ, ठीक है। आठ का square होता है सिक्सटी फोर, यानी कि आठ के और दो के square के लास्ट में आपको चार दिखाई देता है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे दो और आठ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लिख लेना है दो और आठ। फिर देखिए जो तेईस है, ये तेईस किसके किसके बीच में आता है। सबसे पहले आप ये चीज़ देखोगे तेईस किस किस के बीच में आता है, तो चार के square के बीच में आता है और पाँच के square के बीच में आता है आपका तेईस। तो तेईस आता है आपका किस किस के बीच में, चार के square के बीच में और पाँच के square के बीच में, ठीक है। किस तो किसके नज़दीक है, तो यहाँ से तो आपका चार और पाँच के बीच में आता है। तो यहाँ पे तो आप मिनिमम वाली संख्या लिख लोगे, यानी कि चार के और पाँच के बीच में आता है, तो यहाँ से तो आप चार सेट कर लोगे अपना, ठीक है। तो चार तो हो गया। अब तेईस जो है किसके square के ज़्यादा नज़दीक है, पाँच के square के ज़्यादा नज़दीक है या फिर आपके दो के square के ज़्यादा नज़दीक, यहाँ यानी कि पाँच के square के पहले ज़्यादा नज़दीक है चार के। अब चार को तो आप मान लोगे कि चार का square के अगर ज़्यादा नज़दीक होता तो आप यहाँ पे जो है दो लिखते, और अगर आपके पाँच के square के ज़्यादा नज़दीक यानी कि दूसरे नंबर के ज़्यादा नज़दीक है तो यहाँ पे आप आठ लिखोगे, ठीक है। फोर्टी एट हो गया आपका यहाँ पे, ओके। तो होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो अगर आ गई है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दो, और अगर नहीं आई है तो टेंशन लेने की ज़रूरत भाई नहीं है, अभी मैं आपको आगे और अच्छे से चीज़ों को क्लैरिफाई कराने वाला हूँ, तो आगे आप दिक्कत मत लो। मैं आपको एक एग्जांपल की मदद से और यहाँ पे आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं एक बार और, और दूसरा एग्जाम्पल जो है एक यहाँ पे देख लेते हैं हम। तो देखिए जो दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ मैं वो ले लेता हूँ मैं एट, एक मिनट ज़रा लिख क्यों नहीं रहा है, तो एट सिक्स फोर नाइन, ठीक है, इसको ले लेते हैं एक बार। ओके, तो ये ले लिया हमने। अब देखिए नौ किस किस के लास्ट में आता है यहाँ पे, तीन के और सात के, तो यहाँ से मैंने तीन लिख लिया और सात लिख लिया, ठीक है जी, लिख लिया जी। ओके, तो अब 86 किस किस के square के बीच में आता है देख लेंगे हम। तो 86 किस किस के बीच में आता है, नौ के और दस के बीच में, ठीक है, नौ के square के बीच में आता है और दस के square के बीच में आता है। तो मैंने यहाँ से क्या कहा था, मिनिमम वाला लिख लेंगे, तो यानी कि नौ तो यहाँ से हो गया जी आपका फिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, नौ का, नौ का तो आपका फिक्स हो गया। अब मैंने आपको क्या कहा था कि किसके ज़्यादा नज़दीक है आपका, सात के यानी कि फर्स्ट नंबर के ज़्यादा नज़दीक है या फिर सेकंड नंबर के ज़्यादा नज़दीक है। तो यहाँ से आपको क्या दिखाई दे रहा है, फर्स्ट नंबर के ज़्यादा नज़दीक है, 81 नाइन के square के ज़्यादा नज़दीक है ना, या सॉरी 86 का जो है वो नाइन के square यानी कि 81 के ज़्यादा नज़दीक है ना, तो यानी कि फर्स्ट नंबर के ज़्यादा नज़दीक है, तो यहाँ पे 93 हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया होगा, अगर नहीं हुआ है तो एक बार फिर से देख लेंगे, एक दूसरे एग्जाम्पल की मदद से देखेंगे अभी, ठीक है। तो दिक्कत मत लो, सारी चीज़ें क्लियर करेंगे आज, ठीक है। तो एक और एग्जाम्पल यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, जैसे कि ये ले लिया मैंने साठ चौरासी, ठीक है। तो साठ चौरासी मैंने ले लिया है यहाँ पे। अभी चार किस किस के लास्ट में आता है, हमने देखा था दो के और आठ के जी, ठीक है जी, लिख लिया जी हमने दो और आठ, ठीक है। अब साठ, ठीक है, साठ जो है वो किस किस के बीच में आता है, किस किस के बीच में आता है, देखो भाई जरा, साठ किस किस के बीच में आता है। ओके, तो साठ आता है आपका आठ के और सात के square के बीच में, तो यहाँ से सात तो हो गया जी आपका फिक्स मिनिमम वाला। अब साठ किसके square के ज़्यादा नज़दीक है, सात के square के या फिर आठ के square के ज़्यादा नज़दीक है, आठ के square के ज़्यादा नज़दीक है, ठीक है, यानी कि सेकंड वाले के, यहाँ से सेकंड वाला हो गया, ये फर्स्ट वाला हो गया, ठीक है, तो सेकंड वाला लिख लेंगे यानी कि सेवेंटी एट, ठीक है, तो सेवेंटी एट आपका इसका आंसर होगा। तो अब तो भाई क्लियर आपका ये चीज़ हो जानी चाहिए, ठीक है। अब चलिए एक बड़ा नंबर देख लेते हैं, ठीक है, तो बड़ा नंबर देख लेते हैं एक, और उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ओके, तो अब एक बड़ा नंबर देख लेते हैं यहाँ पे।
ऑल राइट, तो देखिए अब यहाँ पे एक बड़ा नंबर ले लेते हैं और बड़ा नंबर यहाँ पे हम ले लेते हैं भाई क्या, एक सौ सत्ताईस, one two seven six nine, ठीक है, इसका square root फाइंड करते हैं। ओके, तो नाइन किस किस के लास्ट में आता है भाई, देखो तीन के और किसके लास्ट में है सात के, ठीक है, तीन के और सात के बीच में यहाँ पे लिख लिया हमने, ठीक है, लिख लिया। अब 127 को यहाँ पे हम देखेंगे। अब यहाँ पे थ्री डिजिट को मैं देखेंगे, पहले में क्या थी, पहले में हम दो डिजिट देख रहे थे, उसमें कितनी डिजिट थी, उसमें आपकी चार डिजिट थी, इसमें कितनी डिजिट है, पाँच डिजिट है, यानी कि एक यहाँ पे छोड़ के अब यहाँ पे हम तीन डिजिट को देखेंगे, एक यहाँ पे छोड़ दिए हमने बीच इसके और इसके बीच में एक छोड़ के, और अब हम तीन डिजिट में देखेंगे। अब 127 आपके किसके बीच में आता है, ग्यारह के आता है और बारह के आता है, ठीक है, ग्यारह के और बारह के बीच में आता है। अब मिनिमम वाला तो आपका एक फिक्स हो गया, ठीक है, मिनिमम वाला तो अब आपका एक फिक्स हो गया। अब देखो आप 127 जो है वो फर्स्ट नंबर के ज़्यादा नज़दीक है, ये आपका फर्स्ट नंबर, और 12 हो गया आपका सेकंड नंबर, और यहाँ पे ये फर्स्ट नंबर और ये सेकंड नंबर, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर के ज़्यादा नज़दीक है 121, 127, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर हमारा क्या है थ्री, यानी कि 113 का square root हो जाएगा ये आपका, ठीक है। तो होप कि आपको ये सभी चीज़ें जो है ना क्लियर हो गई होंगी। तो अगर क्लियर हो गई है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन, नोटिफिकेशन बेल के आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही था, आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। तो मिलते हैं आपसे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप कहोगे कि भाई थ्री डिजिट फोर डिजिट का भी square फाइंड करना सिखा दो, और square root अगर आपके अच्छे से समझ में नहीं आया है तो आप बोल सकते हो कि हम दूसरी भी वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, जिसमें कि हम आपके डाउट जो है ले लेंगे, अगली वीडियो में हम डाउट क्लियर करा देंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में डाउट रख लेंगे, अगर आपके समझ में नहीं आए तो आप एक बार कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। दोबारा से आपको ये चीज़ बता दी जाएगी, और अगर आपको जानना है कि थ्री डिजिट का square कैसे फाइंड करते हैं तो वो भी आपको बता दिया जाएगा। तो अगर आपको जानना है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं। अगर वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो फटाफट से लाइक और शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत।